हेलो एवरीवन वेलकम अगेन इन लंडरी दितिमन कोल इंडिया रेकूटमेंट 2023 टैंथ से पोस्ट ग्रेजुएट तक के डिग्री डिप्लोमा धारी जो है यहाँ पर एप्लिकेशन कर सकते हैं टोटल पोस्ट यहाँ पर 1764 है और यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन की जो कटिंग है कट ओफ डेट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो 30 सितंबर 2022 तक का और ओपनिंग डेट जो है वो एप्लिकेशन करने की 4 अगस्त से क्लोजिंग डेट ऑफ ओनलाइन एप्लिकेशन की 2 सितंबर ठीक है लास्ट डेट जो है वो 2 सितंबर रहेगी यहाँ पर फ्रेशर जो है वो एप्लिकेशन नहीं कर सकते हैं जिनके पास experience है वही यहाँ पर apply कर पाएंगे तो देखिए 7 पेजिस की जो है यह notification है complete कोल इंडिया एक महारतन कंपनी है और यहाँ से जो notification डेटेल में जारी हुआ है दिनाक 1 अगस्त 2023 तो यहाँ पर बहुत सारी पोस्ट के लिए वेकैंसी निकाली गई है ओपनिंग डेट जो है यहाँ पर 4 अगस्त की closing डेट जो है व अगर आपने MA हिंदी में जो है minimum second glass of 55% marks के साथ किया है और 10 साल का experience है आप लोगों को तो आप यहाँ पर eligible है legal के लिए low graduate आपने किया है तीन साल का experience बांगा गया है fresher जो है यहाँ पर eligible नहीं है full time course का journalism या mass communication या public relation में ठीक है तीन साल जो है आपका यहाँ पर work experience मांगा गया है secretarial के रिए यहाँ पर 10th मांगा गया है या फिर आपने graduation arts science commerce में किसी में भी किया है अगर आपने तो 3 साल का experience अगर आपके पास 10th 12th है तो आप 5 साल का experience जो है यहाँ पर रहेगा ठीक है इसके अलावा जो है वो एक और post है जहाँ पर graduate in any discipline किसी में भी arts commerce science में जो है वो आपने किया हो तो आप यहाँ पर eligible हो यहाँ पर कोई भी experience जो है वो आपसे नहीं मांगा गया है यहाँ पर जो total vacancy जो कितनी है यहाँ पर हर post के लिए तो देखिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ हिंदी के लिए जो यहाँ चार post है category wise जो है यहाँ पर बटी हुई है ठीक है चार में से तीन जो है वो general की है legal की जो है वो 22 post है जिसमें 16 जो है यहाँ पर सामने category की है personal की जो है वो 114 post है जहाँ पर 98 जो है यहाँ पर general category की है public relation की तीन है और इसके लाबा जो हो secretaryal की जो है यहाँ पर 32 post है जिसमें 16 जो है वो general category की है ठीक है उसके बाद जो वो CS की जो पोस्ट है यहापर दो जो है वो पोस्ट है तो अब देखिए application जो है वो कैसे करनी है how to apply तो यह जो इसकी main website है www.callindia.in इसके जो career section जो है उसमें आप लोगों को जाना है application वहाँ आप कर पाओगे सबसे पहले आप लोगों को detail instruction जो है वो बिलकुल form भरेंगे उससे पहले आप लोगों को पढ़ लेनी है ठीक है उसके बाद ही जो है वो application करेंगे क्योंकि यहाँ पर जो भी main point है वो मैं आप लोग जाएगा paper second में जिस subject के लिए आप लोग form भर रहे हैं उस subject से related जो है वो knowledge पूछी जाएगी और तीन घंटे का जो है यह exam आपका होने वाला है यहाँ पर general category के लिए जो 45% marks जो है वो each paper हर paper में लाना जरूरी है SCSD candidate और PWD candidate इनको 35% marks लाना जरूरी है बाकी general instruction जो है इसकी PDF इसकी जो notification है वो complete इसका link में आप लोगों को share कर दूँगी आप लोग अच्छे तरीके से form यदि भरना चाहते हैं तो यहाँ भरिए जिस तरीके से आप जानते हैं केंद्रे विध्याले में departmental vacancies आती हैं ठीक है तो उसी तरीके से यह जो है वो vacancy है यहाँ पर जो fresher candidate है वो application नहीं कर सकते हैं लेकिन मैं आप लोगों को जो है वो बता दूँ कि अभी जो है 2023 और 2024 इसमें जो है कोल इंडिया की तरफ से जो है बहुत बड़ी संख्या में vacancy आने वाली है fresher candidate के लिए ठीक है तो आप है वो salary काफी अच्छी रहती है यहां का experience काफी अच्छा रहता है ठीक है हर तरीके से जो है यह आप लोगों के लिए जो है अच्छी रहेगी तो fresher जो है वो बिलकुल यहाँ पर तयार रहें 2023 में बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पर vacancy आने वाली है क्योंकि काफी जो ह है वो पद जो है वो खाली है ठीक है तो जैसे ही vacancy यहाँ से आती है notification आता है मैं आप लोगों को बताऊंगी यहाँ पर experience student जो भी eligible है यदि वो interested है तो application कर सकते हैं मिलेंगे next video में thank you